नमस्कार दोस्तों, आज की डेट में अपन बात करेंगे डीमार्ट की। दोस्तों बात की जाए प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन डे की तो एक परसेंट के ऊपर की गिरावट देखने को मिली है और लगातार स्टॉक दोस्तों बड़ी तेजी के बाद अभी गिरावट में है। स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है ऑलमोस्ट four thousand four thousand one hundred के लेवल से। तो अभी आगे की क्या यहाँ पर रणनीति होनी चाहिए दोस्तों, कहाँ तक का फॉल नीचे की ओर दिखा सकता है उसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो इस बार खरीदारी का अच्छा मौका रहेगा क्योंकि स्टॉक में गिरावट की अगर बात की जाए दोस्तों सिक्स थाउजेंड के लेवल से बड़ी गिरावट आई थी। पहली बार स्टॉक ने three thousand three thousand two hundred के लेवल से बाउंस बैक किया। अगेन दोस्तों सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, अगेन रिटेस्ट किया इसी लेवल को, इसी लेवल से जंप आया, लेकिन ऊपर की ओर इस रिसेंट हाई को अगर ब्रेकआउट देता फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर तो फिर अगेन आपको सिक्स हंड्रेड तक के, सिक्स थाउजेंड तक के टारगेट देखने को मिलते हैं। लेकिन अगेन दोस्तों स्टॉक ने फोर थाउजेंड के लेवल से रिजेक्शन लिया है। तो यहाँ से अगर और गिरावट आती भी है दोस्तों तो अभी नीचे की ओर थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा और ये सबसे आखिरी सपोर्ट है। यहाँ तक तो आने की संभावना कम बन रही है थ्री थाउजेंड तक, लेकिन अगर इस लेवल पर आ जाता है three thousand, three thousand two hundred के लेवल पर तो बिना डरे खरीदारी कर सकते। इस बार अगर स्टॉक इसी लेवल से सपोर्ट लेके बाउंस बैक हुआ तो ये जो हाई है दोस्तों इसको ब्रेकआउट करके आपको सिक्स थाउजेंड तक के भी टारगेट दिखा सकता है। तो अभी खरीदारी का मौका रहेगा, स्टॉक बॉटम बनाते हुए नजर आ रहा है और सेलिंग प्रेशर देखने को नहीं मिल रहा है। तो अभी और गिरावट आती है तो थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के लेवल से आप थोड़ी-थोड़ी खरीदारी यहाँ पर डीमार्ट में कर सकते हैं।